हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और बहुत अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं। यहाँ पर आप इनकी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस से चेक कर सकते हैं इनकी थिकनेस का, जो इंडिकेट करती है काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली काफ़ी अच्छी लेंथ में है, लेकिन ऊपरी सिरा इस फिंगर का थोड़ा सा अंदर की तरफ झुकता ही हुआ भी आपको नजर आएगा। इस तरह का झुकाव होना थोड़ी वैराग्य की भावना को इंडिकेट करता है, थोड़ी आइसोलेशन की फीलिंग ऐसे नेटिव के मन में रह सकती है जिनकी फिंगर इस तरह से शनि फिंगर यानी इस मध्यमा उंगली की तरफ झुक रही हो। ओवरऑल यह फिंगर लंबाई में काफ़ी अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, काफ़ी नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। अगर हम देखें इनकी शनि फिंगर को तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो शनि फिंगर है बिल्कुल स्ट्रेट है, काफ़ी अच्छी लंबाई में है। इस तरह की लंबी शनि फिंगर का होना और थिक शनि फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी हार्ड वर्किंग नेचर का रहने वाला है, काफ़ी मेहनती टाइप की पर्सनैलिटी, साथ ही साथ एक डिसिप्लिन्ड नेचर, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। और ख़ास तौर पर अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो सूर्य फिंगर यहाँ पर काफ़ी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। सूर्य फिंगर की लेंथ अगर आप देखेंगे तो यह आपको इनकी तर्जनी के लगभग इक्वल नजर आएगी।
इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना नेटिव को काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्रिएटिविटी देता है, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में हो। साथ ही साथ ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर स्वभाव के होते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की टेंडेंसी इनकी देखी जा सकती है। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस के चांसेस हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी अपने धन को ऐसे व्यक्ति लगा सकते हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर यानी बुध फिंगर की बात करें तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छी लेंथ है इस फिंगर की, लगभग इनकी सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंच रही है, लेकिन काफी लो सेट मरकरी फिंगर इनके हाथ में नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर ड्रॉ कर कर, अगर हम यहां से एक रेखा ड्रॉ करना शुरू करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें यह फिंगर आपको बाकी की उंगलियों के मुकाबले काफी नीचे से शुरू होती नजर आएगी। जैसे इनकी यह सूर्य फिंगर है, यह शनि फिंगर है और यह गुरु फिंगर है, तीनों ही काफी हाई सेट है, जबकि इनकी मरकरी फिंगर काफी लो सेट है, जिसकी वजह से नेटिव शाही स्वभाव का रहेगा, थोड़ा शर्मीला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रहता है। लेकिन फिंगर की लंबाई का अच्छा होना, जैसे आप यहां से लेकर यहां तक देखेंगे इस फिंगर का लेंथ में होना नेटिव के बिजनेस एक्यूमेन को बेटर करता है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहता है। उसके साथ साथ ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स भी काफी बेहतर रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले इनके गुरु पर्वत को देख लिया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफी उभरा हुआ। यह जो एरिया अगर किसी व्यक्ति का उठा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति काफी नॉलेजेबल होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। बहुत ही बारीक रेखाओं से आपको इस एरिया में कुछ इस तरह का क्रॉस बनता हुआ भी नजर आएगा। गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का बनना काफी अच्छा माना जाता है। यह क्रॉस जितना क्लियर हो, जितना डीप कट हो, उतने ज्यादा अच्छे रिजल्ट रहते हैं। यहाँ पर यह बहुत ही हल्की रेखाओं से है, लेकिन इस क्रॉस का बनना नेटिव को लकी बनाता है। ऐसे व्यक्ति मिडिल एज के आसपास पहुंचकर समाज में काफी अच्छा सम्मान पाने लगते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे कुछ अपवर्ड जाने वाली ऐसी छोटी-छोटी रेखाएं आपको नजर आएंगी जो इनकी जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा में से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं। ऐसी छोटी-छोटी ब्रांचेस का होना नेटिव की अच्छी प्रोग्रेस को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में ऐसी रेखाएं गुरु पर्वत पर पहुंच रही हों, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनके अंगूठे की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे अंगूठे के ऊपर आपको बुद्धाजाई का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह की एक आकृति जिसको हम आंख जैसी शेप कहते हैं। यह जो शेप आपको यहाँ पे नजर आ रही है इसको बुद्धाज आई या फिनिक्स आई कहा जाता है। जिन लोगों की हथेली पर ऐसा चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस स्ट्रांग होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बाखूबी हो जाता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी मित्र या रिलेटिव के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों के बारे में इनको पहले ही, पहले से ही पूर्वाभास होने लगता है। इस तरह के चिन्ह का होना नेटिव को काफी लकी बनाता है। काफी अच्छे पूर्वानुमान की क्षमता भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम बात करें इनके शनि की, आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो शनि का एरिया है हल्का सा फ्लैट है और शनि रेखा यहाँ पर आपको थोड़ी सी कमजोर पड़ती हुई भी नजर आएगी। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा, यह जो शनि का एरिया अगर फ्लैट हो या दबा हुआ हो तो नेटिव के जीवन में संघर्ष थोड़ा ज्यादा रहता है। शनि रेखा की बात करें तो आपको यहाँ से शुरू होने वाली शनि रेखा लगभग यहाँ तक पहुंचती हुई, उसके बाद यह रेखा आपको बहुत ही बारीक होती नजर आएगी। कुछ इस तरह से यह रेखा आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। बीच में इस तरह की ब्रेक्स का होना, ओवरलैपिंग्स का होना इंडिकेट करता है कि लगभग 35 की एज तक ऐसे नेटिव के जीवन में थोड़े अप्स एंड डाउन्स बने रहते हैं। लेकिन इस तरह की एक स्ट्रॉन्ग लाइन अगर शनि पर्वत की तरफ मस्तिष्क रेखा से निकलकर बढ़ती है, आपको बताना चाहूंगा कि इस रेखा को मस्तिष्क रेखा कहते हैं। यह जो लाइन है इसको मस्तिष्क रेखा कहा जाता है। यहां से अगर कोई रेखा इस तरह से स्ट्रांग होकर आगे बढ़े तो यह रेखा नेटिव को थर्टीज की एज में चलकर बहुत अच्छी तरक्की दिलवाने में हेल्प करती है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की पाते हैं, लेकिन यह तरक्की थर्टीज की एज में चलकर और ज्यादा बेहतर हो पाती है। अगर हम बात करें इनके सूर्य की, आप यहां पर देखेंगे सूर्य माउंट का जो एरिया है हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है और लंबी सूर्य रेखा का अभाव है। जैसे अगर कोई रेखा हथेली में सेंटर में से या कहीं से भी शुरू होकर शनि की तरफ बढ़ जाए, ऐसी रेखा हो, इसे शनि रेखा या भाग्य रेखा कहते हैं। और ऐसे ही अगर कोई रेखा यहां से सूर्य पर्वत की तरफ बढ़े, इसे सूर्य रेखा कहा जाता है। लेकिन यहां पर सूर्य रेखा का अभाव है और यह जो माउंट है यह हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से नेटिव को यश मिलने में कमी महसूस होगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। तो कुछ यश की कमी भी ये अपने जीवन में फेस कर सकते हैं। अगर हम बात करें इनके मरकरी की, आप यहाँ पर देख सकते हैं मरकरी माउंट जो है भले ही लो सेट है लेकिन काफी उभरा हुआ। यहाँ पर एक हल्की मरकरी लाइन भी मौजूद है, जिस वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा रहेगा। ऐसे व्यक्ति बिजनेस के माध्यम से धन कमा पाने में जीवन में सफल होते हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ हार्ट की, आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़ रही है और यहाँ पर आकर बहुत छोटी सी रेखाओं से एक वी टाइप का सिंबल बनता हो, जिसे हम विष्णु चिन्ह कहते हैं। जिन लोगों की हथेली पर ऐसा विष्णु चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें और ईमानदारी से जीवन में काम करते रहें, दूसरों की हेल्प करते रहें, इस तरह के कामों में यानी अध्यात्म के कामों में लगे रहें, तो ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छी तरक्की ज़रूर पाते हैं। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट, अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर इस तरह से फोक्ड हार्ट लाइन हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की जीवन में कोशिश करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसीलिए जिनके हाथ पर भी ऐसा चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा मैं यही राय देता हूं कि अपनी लाइफ में ईमानदारी का रास्ता कभी ना छोड़ें। अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की, आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन में कुछ हल्की ब्रेक से एक रेखा ऊपर की तरफ चलती हुई और यह रेखा आपको यहाँ पर आकर बिल्कुल रुकती नजर आएगी और बीच में एक हल्का ओवरलैप बनता हुआ। इस तरह की हार्ट लाइन का होना नेटिव को थोड़ा इमोशनल नेचर का बनाता है। हार्ट लाइन में कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पर आकर आप देखेंगे कुछ इस तरह से एक ओवरलैप इनकी हार्ट लाइन के जरिए भी हमें नजर आ रहा है। तो इस तरह का ओवरलैप अगर हार्ट लाइन के बिल्कुल लास्ट वाले एरिया में नजर आए तो नेटिव को कई बार ब्लड प्रेशर जैसी शिकायत लेटर एज में चलकर हो सकती है। हृदय से संबंधित कुछ माइनर इश्यूज होने की संभावनाएं भी रहती हैं। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो माइंड लाइन है कुछ इस तरह से काफ़ी स्ट्रेट है, काफ़ी अच्छी नजर आ रही है। मस्तिष्क रेखा अगर लंबी हो और स्ट्रेट हो तो नेटिव की मेमोरी काफ़ी अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति की याददाश्त और माइंड पावर काफ़ी बेहतर होती है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो जीवन रेखा है यह बीच में आकर हमें हल्की सी ओवरलैप होती हुई नजर आएगी, हल्की सी एक गैप बनाती हुई नजर आएगी। यानी यहाँ पर आप देखोगे यह रेखा काफी लंबी जरूर है, लेकिन बीच में आकर यह रेखा हमें कुछ इस तरह से एक गैप इंडिकेट कर रही है, जो लगभग यहाँ पर 40 के आसपास की एज में कुछ प्रॉब्लम दे सकता है, हेल्थ हेल्थ से रिलेटेड या किसी तरह की चोट लगने का भय रहता है जब इस तरह से कोई ब्रेक आ रही हो लाइफ लाइन में। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी बात भी हो रही है, साथ साथ आपको एक रेखा अंदर की तरफ चलती नजर आएगी, जिस रेखा को मंगल की रेखा कहा जाता है। अगर मंगल रेखा इस रेखा को कवर अप कर रही है तो कोई भी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती। ऐसे व्यक्ति के जीवन में कुछ माइनर इशू लगभग 40 के आसपास की एज में आ सकता है, लेकिन उसके बाद भी इनकी जो लाइफ है वो कंटिन्यू रहेगी। ऐसे व्यक्ति लगभग 75 के आसपास की एज तक लाइफ को एंजॉय कर पाते हैं। ओवरऑल देखा जाए इनका जो वीनस का माउंट है, वीनस माउंट यहाँ पर काफ़ी अच्छा है और उठा हुआ है। शुक्र पर्वत इस तरह से उभरा हुआ हो तो जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाती हैं, हर तरह की लग्जरीज को ऐसा व्यक्ति इंजॉय कर पाता है। इस माउंट के ऊपर कुछ बारीक रेखाएं भी मौजूद हैं, इस तरह की रेखाएं जिन्हें वरी लाइंस का नाम दिया जाता है और अगर ऐसी रेखाएं हाथ में मौजूद हो तो नेटिव को परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताओं का सामना करना पड़ सकता है और ख़ास तौर पर ऐसी रेखाएं होने से रिलेशनशिप में और मैरिड लाइफ में भी थोड़ी इंस्टेबिलिटी नेटिव को आ सकती है। अगर हम यहाँ पर देखें इनके हाथ में बनने वाली मंगल रेखा को, तो मंगल रेखा का मौजूद होना काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी एनर्जेटिक होते हैं और साथ ही साथ इस तरह की रेखा का होना नेटिव को प्रॉपर्टी के मामले में भी लकी बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी कामयाब रहते हैं। चंद्र पर्वत के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, लेकिन अंदर की तरफ दबता हुआ चंद्र पर्वत इस तरह से इस माउंट की जो स्पेस है थोड़ी कम हो पा रही है, जिस वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत इनको रह सकती है, लेकिन कोई भी मेजर इशू मून एरिया के जरिए नजर नहीं आ रहा। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।